नमस्कार दोस्तों, आज आप जो ये चित्र देख रहे हैं इसमें एक झील पर एक चबूतरा बना हुआ है जिसका नाम natnikachabutara है और ये जो झील है ये PichHOLA झील है जो udaipur में स्थित है। तो आज हम जानेंगे कि क्या, किस प्रकार से natnikachabutara बना, इसके पीछे की कहानी क्या है। उसके पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा, आप ये देखेंगे दो चित्र हैं जिसमें एक MaharanaLakha है, एक MaharanaJagatSingh द्वितीय है। हम बात करें MaharanaLakha की तो MaharanaLakha के समय पर PichHOLA झील बनी थी और कहा जाता है कि पिच्छू नामक एक बंजारा था जो यहाँ पर आया था Mewar पर और उसके साथ दो बैल थे, उनमें से उसका एक बैल प्यास के मारे मर गया था और इसी की याद में पिच्छू नामक जो बंजारा था उसने इस झील का निर्माण कराया और ये इतनी बड़ी थी कि उस समय पे लोग इसे समुद्र के नाम से भी जानते थे। और उसका उद्देश्य यह था कि आज के बाद कोई भी यदि इस और आए तो प्यास के मारे वो नहीं मरे। तो MaharanaLakha के समय जो बनी थी वो PichHOLA झील बनी थी। और जगत सिंह जी द्वितीय के टाइम पे हम बात करें तो natnikachabutara जिसकी हम बात कर रहे हैं वो बना था। आइए हम आपको बताते हैं नटनी के चबूतरे की कहानी, क्या है उसके पीछे का राज। बहुत समय पहले की बात है, मेवाड़ में एक राणा राज्य करता था, बहुत ही दयालु और परोपकारी था। उसे खेल तमाशे देखने का बड़ा शौक था और उसके दरबार में दूर दूर के बाजीगर आकर तमाशा दिखाते थे। एक दिन मेवाड़ में एक नट परिवार आया और उस परिवार में एक मुखिया, उसकी पत्नी, दो बेटे और एक बेटी थी। बेटी का नाम गलकी था। गलकी बहुत ही सुंदर थी, उसके अंगों में इतनी लचक थी कि वह उन्हें जैसा चाहती वैसा तोड़ मरोड़ सकती थी। गलकी चमड़े की बनी रस्सी पर इतना आकर्षक नृत्य करती थी जितना दूसरी नटनियां जमीन पर भी नहीं कर सकती थी। उसके नृत्य को देखकर बड़े-बड़े लोग दांतों तले उंगली दबा लेते थे। कुछ ही दिनों में उसकी चर्चा सारे शहर में होने लगी। फिर तो गलकी के खेल तमाशे बड़े-बड़े ठाकुरों और सामंतों की हवेलियों में और डेरों में होने लगे। एक दिन राणा का दरबार लगा हुआ था। खेल तमाशों की चर्चा चली तो चुड़ावत सरदार ने कहा, महाराजा, आजकल हमारे शहर में एक चमत्कारी नटनी आई हुई है। वह रस्सी पर इतना अद्भुत नाच करती है कि लोग देखते ही रह जाते हैं। और राणा ने झट से पूछ लिया, कौन है वह? इस पर दूसरे दरबारी ने कहा, महाराज, वह एक नटनी है और नाच की तो वह महारानी है। राणा ने तुरंत हुक्म दिया, उसे बुलाया जाए। महाराणा का हुक्म पाते ही कुछ सेवक उस नट परिवार को बुला लाए। गलकी को राणा के सामने हाजिर किया। राणा ने जैसे ही उसे गौर से देखा, कहा, ए नटनी, तेरा तो बदन इतना नाजुक सा है, तू क्या भला नाच दिखाएगी? नटनी अपने फन में माहिर थी। राणा का इस तरह बोलना उसे अपमानजनक लगा। उसके खून में तो जोश था ही, वह लापरवाह और निडर भी थी। तपाक से बोल गई, माई बाप, आप हमारे अन्नदाता हैं, आपके पांव की हम धूल चाटते हैं, लेकिन छोटे मुंह, आज मैं बड़ी बात कह रही हूँ। आपने अभी तक बंद महलों में ही नाच देखे हैं, खुले आकाश के नीचे जब हमारा नाच देखेंगे तब असलियत जानेंगे। राणा को उस गरीब नटनी की बात लग गई और वह कड़क कर बोले, ऐसा कौन सा नाच दिखाएगी नटनी?
नटनी ने बेधड़क होकर जवाब दिया, आपकी किसी भी झील पर रस्सी बांधिए, मैं उस पर नाचूँगी। सुनकर राणा भोचक के रह गए, बोले, हमें विश्वास नहीं होता। गलकी एक महान कलाकार थी और वह गर्व से बोली, आप हुक्म तो दीजिए, फिर अपनी आँखों से देखिएगा। उसका साहस देखकर राणा ने चुनौती दी, यदि तूने PichHOLA झील को रस्से पर नाचते हुए पार कर लिया तो हम तुम्हें मेवाड़ का आधा राज्य दे देंगे। इस घोषणा के साथ ही सारे सामंतों व उमराओं की आँखें फट गई और सोचने लगे कि राणा ने यह क्या घोषणा कर दी। गलकी ने साहस के साथ दृढ़ स्वर में कहा, अन्नदाता, मुझे आपकी शर्त मंजूर है। एक और गलकी की जान, दूसरी ओर आपका आधा राज्य। माई बाप, आज इनमें से एक जाएगा। देखते ही देखते PichHOLA झील पर रस्सी बन गई और राणा जी के लिए भी सभी तैयारी हो गई। राणा जी भी वहाँ आ गए। नटों ने ढोल बजाने शुरू कर दिए। इस नाच की चर्चा जंगल की आग की तरह सारे शहर में फैल गई। भीड़ इकट्ठी होने लगी। ढोल और ज़ोर से बजने लगे। गलकी को पहनने के लिए नई पोशाक दी गई, लाल छाटन घाघरा और साथ ही वह बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। गलकी चढ़ने लगी और धूप में चमक रही गलकी साथ ही वो रस्सी के ऊपर धीरे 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 आगे बढ़ती रही। धीरे धीरे उसको आगे बढ़ता देखते जितने भी सामंत थे, जितने भी उमराव थे, वह डरने लगे कहीं गलकी यह रस्सी पार ना कर ले। और उसके बाद राणा ने अपने दीवान से कहा, बेचारी बातों ही बातों में हट कर बैठी, इसकी मौत से हमें दुख होगा। झील चूँकि पानी से भरी हुई थी और रस्से पर लहराती गलकी नीचे लहराता हुआ था जल। गलकी नाच कर आगे बढ़ने लगी, लग रहा था जैसे वह कोई जादूगरनी हो। और धीरे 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 वह जैसे आगे बढ़ती रही, ऐसा लग रहा था कि वह हवा में तैर रही है। गलकी ने आधा रास्ता पार कर लिया। अब सामंत और ठाकुरों को और ज़्यादा टेंशन होने लगी। यदि इस नटनी ने बाजी जीत ली तो आधे मेवाड़ की महारानी बन जाएगी। हम सब उसे ऊँचे कुल के लोकदार, हम उसके ताबेदार होंगे और फिर बड़े लोगों के इशारे होने लगे। दीवान ने राणा के नज़दीक आकर कहा, अन्नदाता लगता है इस नटनी को कोई सिद्धि मिली है, यह तो रस्सा पार कर लेगी और हम बाजी हार जाएँगे। तो क्या हुआ? राणा ने लापरवाही से कहा, हम इसे आधा राज्य दे देंगे, नटनी तो कमाल कर रही है। दीवान ने चुड़ावत सरदार से कहा, चुड़ावत सरदार ने शक्तावत सरदार से कहा, उन्हें पूरा यकीन हो गया कि अब हमें इस तुच्छ नटनी के अधीन रहना पड़ेगा। उसके दरबार में सिर झुकाना पड़ेगा, बड़ा बड़े लोग इसे कैसे सहन करते। तुरंत ही गुपचुप बातें हुई, बड़े लोग गए और उन्होंने रस्से को काट डाला। गलकी की चीख निकल पड़ी, उसकी करुण चीख देखकर लोग काँप उठे। गलकी छपाक से पानी में गिर पड़ी। उसके परिवार वाले तूफानी वेग से उस छपटे, लेकिन वे गलकी को नहीं बचा सके। गलकी की लाश देखकर राणा की आँखें भर आई और वे सामंतों के विद्रोह के भय से न्याय नहीं कर सके।
गलकी के पिताजी ने रोते रोते कहा, अन्नदाता, मुझे न्याय मिलना चाहिए, मेरी बेटी की हत्या की गई है। राणा कुछ बोलते इससे पहले सामंतों ने उसको घेर लिया और नटों के मुखिया को धन की एक थैली देकर मामला रफा दफा कर दिया। गरीब असहाय नट परिवार भला क्या करता, रोता बिलखता चला गया और उसी की याद में natnikachabutara बनाया गया। आज भी udaipur की झील में नटनी की याद में एक चबूतरा है और यह असाधारण नटनी का साधारण चबूतरा है और इसे हम natnikachabutara के नाम से जानते हैं। Thank you. और इस तरह के यदि आपको वीडियो देखने हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और इसी तरह ResoMEx Division आपके लिए और भी FactFiles में नए वीडियोस लाता रहेगा। तब तक के लिए नमस्कार।